पलासिया थाना छेतर इस्तिक मुवाइल शॉप पर चोरी की वार्दात को अंजाम देने वाले आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार किया उनके पास से चोरी किये गए नौ मुवाइल भी जब्त किये देखे टाइम स्टुडे इंडिया की ये खास खबर दरसल फरियादी अविशेक कुमार ने पलासिया थाने पर शिकायत दर्ज करवाई थी कि उनकी मुवाइल की दुकान पर अग्याद बदमाशों ने चोरी की वार्दात को अंजाम दिया है मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस ने चार आरोपी आकाश शोलंकी, शत्रू, रोहित और रानू को गिरफतार किया आरोपियों के कबजे से नौ मुवाइल भी पुलिस ने जब्त किये सभी आरोपियों को नयाले में भी पेश किया गया आरोपी आकाश और शत्रू को जेल भेज दिया गया वहीं आरोपी रोहित और रानू को दो दिन के लिए पुलिस ने रिमांड में लिया है बदाया जा रहा है कि रिमांड में लिये गए दोनों आरोपियों को वो पुलिस से अन्यवारदातों के खुला से होने की भी उम्मीद है। मुबाइल दुकानों के बुद्द हैं को पूचता है यह दू अब दिन पर जाए कि आज पर आज पर आगएंगे।